नमस्कार दोस्तों, RK Yojana यूट्यूब चैनल पर एक बार फिर से आपका स्वागत है। pension धारकों के लिए एक बहुत बड़ी खुशखबरी है। आज की तारीख में ही सरकार द्वारा pension को जारी कर दिया गया है। October-November-December महीने की pension राशि तीन हज़ार रुपये, तीन हज़ार रुपये लाभार्थियों के बैंक खाते में ट्रांसफ़र की गई है। आज की तारीख में pension बैंक खातों में आ गई है। यदि आप भी सरकार से दिव्यांग, विधवा, वृद्धावस्था या कुष्ठ अवस्था में से किसी एक pension का लाभ प्राप्त कर रहे हैं, आपकी pension बनी हुई है। आज की यह जानकारी आपके लिए ही है, क्योंकि इस वीडियो के माध्यम से आपको प्रूफ के साथ दिखाया जाएगा कि किस तारीख में pension आई है और सबसे पहले किन लाभार्थियों को लाभ मिला है और किन को इस बार October-November और दिसंबर महीने की pension का लाभ नहीं मिलेगा। वीडियो की शुरुआत करने से पहले हमारा आपसे निवेदन है, यदि आप हमारे चैनल पर पहली बार आए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा, साथ ही बेल आइकन के बटन को प्रेस करना ना भूलें, ताकि जो हमारी वीडियो का नोटिफिकेशन है वह सबसे पहले आपको प्राप्त हो और आप सबसे पहले ही उसका लाभ उठा सके। चलिए वीडियो की शुरुआत कर लेते हैं। देखिए, हम बात कर रहे हैं pension, pension स्कीम या फिर आप कह सकते हैं वर्ष 2023 के अंतर्गत मिलने वाली pension October-November और दिसंबर महीने की pension के बारे में। अब इसी बीच कुछ ऐसे pension धारक भी हैं जिनको October-November और दिसंबर महीने की pension राशि तीन हज़ार रुपये जो हैं वह बैंक खाते में नहीं पहुंच पाएगी, उन pension धारकों को लाभ नहीं मिलेगा। अब ऐसे कौन-कौन से pension धारक हैं, सबसे पहले आप यह जान लीजिए, ताकि आप भविष्य में अपनी pension की जो गलती हो रही है वह ठीक करा सके और जो आगे pension ट्रांसफ़र की जाएगी आपको इस pension का यानी कि रुकी pension का और आगे जो pension मिलेगी उस pension का लाभ आपको एक साथ मिल सके, यानी कि छः हज़ार रुपये pension राशि आपको एक साथ मिल सके। तो कौन-कौन सी गलतियां हैं, हम यहाँ पर आपको गलतियां बता देते हैं, समझा देते हैं। तो कैसे ठीक होगी, किन डॉक्यूमेंट की आवश्यकता होगी, वह भी आपको जानकारी दी जाएगी। देखिए, सबसे पहले आपका pension का एक नंबर पर आता है आपकी pension का ई के वाई सी, ये आपकी pension का है। अब बहुत से ऐसे pension धारक हैं जिनको मालूम ही नहीं है कि pension का ई के वाई सी क्या होता है और कैसे आपको कराना है। देखिए, जो ये ई के वाई सी है ये आपकी pension का होना है। अब pension की एक ई के वाई सी कैसे होगी, नज़दीकी जन सुविधा केंद्र यानी कि सी एस सी सेंटर पर जाकर अपने आधार कार्ड को ले जाइएगा और आधार कार्ड में जो मोबाइल नंबर लगा हुआ है वह मोबाइल नंबर आपको लेकर जाना है। जो आधार कार्ड में आपके मोबाइल नंबर लिंक है वे आपको मोबाइल नंबर लेकर जाना है। और जाने के बाद वहां पर जाकर आप बायो यानी कि ओ टी पी के माध्यम से आप अपना ई के वाई सी का कार्य पूरा करा सकते हैं, या फिर आप घर बैठे ही अपने मोबाइल फ़ोन से ही यानी कि pension पोर्टल पर जाकर और अपनी आईडी को लॉगिन करके आप स्वयं भी अपना ये कार्य पूरा कर सकते हैं जिसने नहीं किया। जिसने पहले ही कर लिया है उनको दोबारा करने की आवश्यकता नहीं है। देखिए, पहले तो हमने आपको बता दिया क्या कार्य करना है, कैसे करना है ये हमने आपको बता दिया। बात करते हैं दूसरे कार्य के बारे में। दूसरा कार्य है आपका बैंक का केवाईसी। अब ये बैंक केवाईसी क्या है? देखिए, बैंक केवाईसी है जो काफ़ी ज़्यादा पुराने pension धारक हैं और उन्होंने अपना बैंक केवाईसी नहीं कराया, यानी अपने अकाउंट नंबर से अपने आधार कार्ड को लिंक नहीं कराया, तो जल्द से जल्द अपना यह कार्य करा लीजिए। इसको बोला जाता है बैंक केवाईसी। ये आपको करना है। आप अपने आधार कार्ड की फ़ोटो स्टेट लेकर जाइएगा, उस पर आप अपना मोबाइल नंबर लिख दीजिएगा और जाकर अधिकारियों के पास जमा कर दीजिएगा, जो बैंक में अधिकारी बैठे होते हैं। वहाँ पर जमा करने के बाद आपका जो आधार कार्ड है आपके अकाउंट नंबर से लिंक उसको कर दिया जाएगा। एक तो ये कार्य आपको कराना है जिसने नहीं कराया, जिसने पहले करा लिया है दोबारा कराने की आवश्यकता नहीं है। अब बात करते हैं अगले कार्य के बारे में। अगला कार्य देखिए, अगला कार्य है आपके आवेदन फॉर्म में किसी न किसी प्रकार की गलतियां। अब यहाँ पर चार कॉलम आपको नज़र आते हैं। पहले तो जब आप आवेदन करते हैं उसकी तारीख, फिर यहाँ पर एसडीएम या डीडब्ल्यू द्वारा ट्रांसफ़र किया जाता है और यहाँ पर दोबारा से रीवेरीफाइड किया जाता है। जिनका आवेदन फॉर्म रीवेरीफाइड हो चुका है, रीवेरीफाइड होने के बाद यानी किसी प्रकार की कोई भी गलतियां ना होना, तो उनको यहाँ पर October, नवंबर, दिसंबर महीने की pension राशि मिल जाएगी। जिन लाभार्थियों के रीवेरीफाइड दौरान आ, कोई गलतियां पाई गई है, जैसे आपके नाम में गलतियां है, आपकी जन्मतिथि में गलतियां है, आपके एड्रेस में गलतियां हो रही है, तो वहां पर आपकी pension को रोक लिया जाएगा। यानी कि आपके आधार कार्ड में, आपके आधार कार्ड में और यहाँ पर बैंक की पासबुक में, क्योंकि जब आपने अपनी pension के लिए आवेदन किया था बैंक डिटेल भी दी थी, तो बैंक की पासबुक, इन सभी में आपकी एक जैसी डिटेल होनी चाहिए, इंफॉर्मेशन जानकारी होनी चाहिए। यदि आपके नाम में कोई गलतियां आ रही है, जन्मतिथि में गलती हो रही है, अकाउंट नंबर आपका सही नहीं है, आईएफएससी कोड आपका सही नहीं है, या कोई किसी भी प्रकार की कोई गलतियां है, तो ऐसी स्थिति में आपकी pension को रोक लिया जाएगा। या तो आप अपने आधार कार्ड को ठीक करा लीजिए या अपने बैंक के पासबुक में अपडेट करा लीजिए, ठीक है ना। आपकी सभी चीज़ें एक जैसी होनी चाहिए। यदि सभी चीज़ें एक जैसी है फिर भी pension नहीं आ रही, तो ऐसी स्थिति में देखिए, राज्य के अंदर जितने भी ज़िले होते हैं उन ज़िलों में हर एक विकास भवन या ज़िला समाज कल्याण होता है। अब आपको वहाँ पर जाना है, वहाँ पर जाने के बाद अधिकारियों से मिलना है और उनको बताना है जब से आपकी pension रुक रही है कि इतना समय हो चुका है हमारी pension बैंक खाते में नहीं पहुंच रही है। तो ऐसी स्थिति में जो वहाँ पर आ, समाज कल्याण में या विकास भवन में अधिकारी बैठे होते हैं, आपके जो डॉक्यूमेंट है आप लेकर जाइए, अपने आधार कार्ड, बैंक की पासबुक, ये सभी चीज़ें लेकर जाइए। और जब आपने आवेदन किया था अपनी pension का, वहाँ पर रजिस्ट्रेशन नंबर, ये आप चीज़ें आप लेकर जाइए। इन डॉक्यूमेंट से आपकी pension की डिटेल वह अधिकारी अपने लैपटॉप में चेक करेंगे, डेस्कटॉप में देखेंगे ऑनलाइन ही। अब जो गलतियाँ हो रही है आपको गलतियाँ बताई जाएगी। अब कैसे संशोधन करा सकते हैं वे अधिकारी आपको बता देंगे। संपूर्ण निवारण pension का आपके वहाँ से ही होगा। अब जिन pension धारकों के आवेदन फार्म में किसी भी प्रकार की गलतियां नहीं है, कोई भी त्रुटियां नहीं हो रही है, तो ऐसी स्थिति में उनको अक्टूबर, नवंबर और दिसंबर महीने की pension राशि तीन तीन हज़ार रुपये जल्द ही मिल जाएगी। जिनको नहीं मिली है, चाहे वे दिव्यांग, विधवा, वृद्धावस्था, कुष्ठ अवस्था या तलाकशुदा, किसी भी pension का लाभ क्यों ना ले रहे हो, गलतियां नहीं होनी चाहिए, आपको pension का लाभ जल्द ही मिल पाएगा। तो चलिए हम यहाँ पर एक आपको प्रूफ दिखा देते हैं कि किस तारीख में pension को ट्रांसफर किया गया है। देखिए सबसे पहले यहाँ पर हमारे पास एक स्क्रीनशॉट है, यहाँ पर आप पढ़ सकते हैं, ध्यान से समझिएगा। देखिए बी पी सी बी, देखिए C B S S B I, यानी कि इन pension धारक का खाता एस बी आई बैंक में है, तो उनकी तरफ से ये मैसेज आया हुआ है। एक pension धारक है जो आ, उन्होंने हमारे पास ये आ, सेंड किया है। आप भी हमारे इंस्टाग्राम आईडी पर या फिर यूट्यूब के आ, जो इनबॉक्स है वहाँ पर आप सेंड कर सकते हैं। तो देखिए यहाँ पर आप ये मैसेज स्वयं देखिए, लिखा हुआ है डियर कस्टमर पेमेंट ऑफ रुपये, यहाँ पर देखिए लिखा हुआ है तीन हज़ार क्रेडिट टू योर अकाउंट. ये अकाउंट नंबर है जो कि हमने हाइड किया हुआ है। किस तारीख में भेजे हैं देखिए चार बारह दो हज़ार तेईस, यानी कि चार दिसंबर दो हज़ार तेईस में किस समय है, सुबह के समय इन लाभार्थियों को तीन हजार रुपये सरकार की तरफ से pension के मिल चुके हैं। अब जो pension राशि आई है यह विधवा महिला, तलाकशुदा महिलाओं के बैंक खाते में ट्रांसफर की गई है। अब देखिए यहाँ पर यदि हम पूरे प्रदेश की बात करें तो कई लाख pension धारक हो जाएंगे। तो यहाँ पर सरकार जिलेवार pension को ट्रांसफर कर रही है। किस जिले में विधवा महिलाओं को pension दी गई है तो किसी अन्य जिले में दिव्यांगों को pension मिली है, किसी अन्य जिले में वृद्धावस्था pension धारकों को pension दी गई है। तो सरकार यहाँ पर जिलेवार pension ट्रांसफर कर रही है। यदि आपको pension नहीं मिली तो आपको कुछ दिनों का वेट करना होगा, जल्द ही आपको pension का लाभ मिल जाएगा। देखिए आप यदि उत्तर प्रदेश राज्य के निवासी हैं तो आपको जल्दी pension लाभ मिलेगा, क्योंकि ये pension राशि उत्तर प्रदेश में ट्रांसफर की जा रही है तीन तीन हज़ार रुपये। यदि आप भी उत्तर प्रदेश राज्य के निवासी हैं और आपको pension मिल गई है तो आप हमें नीचे कमेंट करके ज़रूर बता सकते हैं कि आप किस ज़िले से हैं और किस pension का लाभ ले रहे हैं, किस तारीख में आपकी pension आपके बैंक खाते में आ गई है। आज की जानकारी में बस इतना ही। यदि आपको हमारी दी हुई जानकारी पसंद आई तो वीडियो को जरूर लाइक कर दीजिएगा। आपके एक लाइक से हमें बहुत ज़्यादा मोटिवेट मिलता है। और यदि जानकारी को लेकर मन में कोई सवाल है, डाउट है, पूछना चाहते हैं, नीचे कमेंट बॉक्स में जाकर पूछ सकते हैं, सभी सवालों का जवाब आपको दे दिया जाएगा। लास्ट में हम निवेदन यही करेंगे, चैनल को सब्सक्राइब और साथ ही बेल आइकन के बटन को प्रेस करना ना भूलें। अब हम आपसे मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में एक और नई जानकारी के साथ। जब तक के लिए जय हिंद, जय भारत।